Himachal प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह ठाकुर ने कल बरसात के बीच कई जिलों का दौरा किया। मंडी, कुल्लू और लाहौल का हवाई दौरा किया सुखविंदर सिंह ठाकुर ने। सरकार ने लोगों की मदद के लिए राहत कैंप लगाए हैं। देर रात मुख्यमंत्री ने राहत कैंप में लोगों के साथ भोजन किया। पूर्व राजनेता सजवान लगातार Surya Samachar के साथ जुड़े हुए हैं। मुसीबत में फंसे लोगों की लगातार जानकारी ले रहे हैं सजवान। उत्तराखंड के पूर्व नेता हैं सजवान। तो मुख्यमंत्री, Himachal प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कल बरसात के बीच कई जिलों का दौरा किया। मंडी, कुल्लू, लाहौल, ये तमाम वो जगह हैं जिनका हवाई निरीक्षण किया है सुखविंदर सिंह ठाकुर ने। और इसी बीच लोगों के लिए जो राहत कैंप लगाए गए हैं उसमें भी पहुंचे मुख्यमंत्री। राहत कैंप में लोगों के साथ बैठकर उन्होंने भोजन भी किया। तो Himachal प्रदेश जो कि बाढ़ और बारिश की त्रासदी से जूझ रहा है, धीरे धीरे बारिश तो वहां पर थम गई है, लेकिन धीरे धीरे जिंदगी को पटरी पर वापस लाने की कोशिश है। और इसी बीच हमारे साथ सुंदर सिंह ठाकुर जुड़ रहे हैं जो कि कांग्रेस के विधायक हैं, कुल्लू से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। बहुत स्वागत है आपका सुंदर सिंह ठाकुर जी। आपसे हम जानना चाहते हैं कि Himachal प्रदेश में जिस तरह की बर्बादी हुई है और अभी भी Himachal प्रदेश उससे पूरी तरह से उबरने की कोशिश कर रहा है। अभी भी हम ये नहीं कह सकते कि अगले 24 से 48 घंटे भी पूरी तरह से सब कुछ ठीक रहेगा। ऐसे में आपने वहां पर क्या मंजर देखा है और वहां की जानकारी आपके जरिए हमें क्या मिल सकती है?
देखिए, हम सरकार का हिस्सा हैं। अभी मैं मुख्य संसदीय सचिव हूँ और कुल्लू का विधायक भी हूँ। तो ऐसे में जो अभी हमारे मुख्यमंत्री जी ने मोर्चा संभाल रखा, कल से वो आगे हैं। परसों जब मैं स्वयं जब चला था शिमला से कुल्लू की तरफ, तो आते आते जब मुख्यमंत्री से मिलके हमीरपुर से आया हूँ और हमने रात को वहाँ ऑपरेशन किया, 6 जिंदगियां नगवाई में जो बचाई है, वो रात को 2-2:30 बजे तक का चलता रहा। उसके बाद हमारी जो प्राथमिकता थी पहले तो जान बचाने की थी सबकी। अब जान बचा ली है, जान सभी जाने सुरक्षित है, तो अब ये माल बचाने की बात है।
जी।
और सड़कों को रिस्टोर किया जा रहा है, बिजली घाटी में पहुंच गई है, जो कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है।
हम्म हम्म
तो ये सारा मैं समझता हूँ कि कल रात को बिजली बहाल हो चुकी है। मुख्यमंत्री जी यही थे और नेशनल ग्रिड से जो पूरा सिस्टम बिल्कुल, क्योंकि हमारे वैली में कोई भी हाइड्रो प्रोजेक्ट नहीं चल रहे, कोई बिजली उत्पादन नहीं हो रहा है, लेकिन ग्रिड को कल जोड़ा गया है।
जी। जी।
पूरी Himachal की मशीनरी इस तरफ प्रेस की गई है। मुख्यमंत्री जी के आते ही, मुख्यमंत्री जी तो चंद घंटों का पहले प्रोग्राम था, लेकिन वो रात को उन्होंने रुकना ज्यादा बेहतर समझा और अभी भी सुबह पूरी रात वो जागे हैं और एक एक कैंप पे जाकर रात को इवैक्यूएशन से लेकर सारे।
हम्म हम्म
लेकिन मुझे खुशी है कि इस वक्त मेरे जो विधानसभा क्षेत्र है या जिले की बात है, तो सारा जो है लगभग 80% टूरिस्ट निकल चुका है, जो अभी तक की स्थिति है।
हम्म हम्म जी बिल्कुल
20% बाकी है और सभी सुरक्षित है। सबसे बड़ी बात है सभी सुरक्षित है।
बिल्कुल। ये बताइए कि वहां पर राहत कैंप भी लगाए गए हैं और वो तस्वीरें भी हम देख रहे हैं कि मुख्यमंत्री खुद राहत कैंप में भी पहुंचे, लोगों के साथ भोजन किया। कितने लोग हैं जो राहत कैंप में होंगे और वो लोग जो बेघर हुए हैं उनको विस्थापित करने का क्या प्लान सरकार के पास है?
देखिए, अभी जो राहत कैंप में जो लोग हैं, तो मेरे ख्याल से ये जब बहुत बड़े कैंप नहीं है।
हम्म
पहाड़ों में कैंपों में तो हम, क्योंकि शहरों में ये कुछ लोग बस्तियां बना के नदी किनारे बसे हुए थे।
जी।
ये कुछ वो कुछ घुमंतु लोग थे या कुछ और होते हैं जो वहीं पे अपना अस्थाई उनका रिहाइश थी।
हम्म
तो ऐसे में उनको सारे यहाँ पे जितने हमारे कम्युनिटी हॉल्स है, कॉलेज की बिल्डिंग है, उसमें उनको है, और ये संख्या 400-500 लोगों की है उसके। लेकिन बाकी सभी लोग अगर गांव में है, पहाड़ों का जैसे एक स्वभाव होता है कि लोग मेहमान नवाजी बहुत करते हैं, सभी टूरिस्ट जितना निकल रहा भी है, हमारे जो संगठन के लोग, कांग्रेस के लोग पानी लेकर, बिस्किट लेकर, फ्रूट्स लेकर खड़े हैं, क्योंकि फ्रूट अभी एप्पल है, बगीचे में एप्पल है, लोग ऐसे में सारे जो फ्रूट तो लोकली अवेलेबल हो रहा है, लेकिन पानी, बिस्किट, ये सारी बातें, लेकिन जो भी निकल रहा है बड़ा कोई डिस्ट्रेस में नहीं है, बिल्कुल रिलैक्स मूड में है।
जी। हम्म हम्म
कोई ऐसी, क्योंकि बारिश रुके हुए 8 से 10 घंटे ही हो गया था कि पूरे का पूरा हर वैली से।
हम्म हम्म
अभी मैं खुद सुबह 5 बजे से सोल के इलाके में था, मुख्यमंत्री जी से मेरे संपर्क में थे, कसोल से भी 7-8 हजार लोगों को निकाला गया है।
जी।
मनाली से बहुत बड़ी संख्या में कल से लेकर कोई आप ये मानिए कि कोई 2,500-3 हजार गाड़ियां निकल चुकी है अभी तक।
बिल्कुल।
ठीक है, तो
कितने कितने लोग बिल्कुल ये जो आपके टूरिस्ट जिनको आप कह रहे हैं कि टूरिस्टों को निकाल के 80% टूरिस्टों को निकाल लिया गया है, सुरक्षित वापस भेज दिया गया है, कैसे उनको भेजा जा रहा है? क्योंकि जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है पूरा जी सब कुछ ही ठप हो गया है, तो क्या क्या कुछ बहाल हो चुका है?
नहीं, देखिए टूरिस्ट हर एक, देखिए ऐसा है ना, कुल्लू मनाली में 4-5 हजार होटल है।
जी जी।
आप सोचिए कि एक होटल में अगर 10 लोग भी ठहरे होंगे तो वो जो है 50,000 की संख्या हो जाती है।
हम्म हम्म।
ठीक है, ये अलग घाटी में ये लोग हैं, लेकिन हर कोई सुरक्षित अपने होटलों में है।
जी।
कोई ऐसी बात नहीं है कि जितने लेकिन कल मुख्यमंत्री जी ने अपना हेलीकॉप्टर देकर 7 लोगों को, बुजुर्ग और बच्चों को वहां से निकाला जो क्रिटिकल कंडीशन में थे चंद्रताल से।
जी।
तो हम अभी यहाँ पे उन्होंने कुछ पूरे का पूरा प्रशासन को रात को जो है हमारे जो NDRF का जो हमारा है उसमें रात को वो जो ये डिजास्टर मैनेजमेंट का ऑफिस है, मुख्यमंत्री जी स्वयं वहां पे 12 बजे तक बैठे हैं।
जी। जी।
तो ये सारा पूरा उन्होंने संभाल लिया है और हम सभी लोग पूरे
ठीक है सुंदर सिंह जी, बिल्कुल, मैं मुख्यमंत्री जी ने तो मोर्चा संभाला हुआ है, बिल्कुल ठीक बात है और संभालना ही चाहिए, क्योंकि ऐसा ये मुश्किल वक्त है इस वक्त पूरे Himachal प्रदेश पर जिस तरह की ये प्राकृतिक आपदा आई है, बिल्कुल ठीक बात है।
बिल्कुल हम
तो लोगों को भी एक भरोसा होता है कि अगर सूबे का मुखिया उनके साथ खड़ा हुआ है तो सब कुछ ठीक होगा, जल्दी ही अच्छे फैसले लिए जाएंगे। मुझे जल्दी से ये भी बता दीजिए कि प्रधानमंत्री भी इस हालात की पूरी जानकारी ले रहे हैं, उनकी भी नजर है, उनकी तरफ से क्या कोई मदद यहाँ भेजी गई है या मुख्यमंत्री ने उनसे मांग की हो या कोई स्पेशल पैकेज की मांग रखी गई हो मुख्यमंत्री की तरफ से Himachal प्रदेश के लिए बाढ़ और बारिश को देखते हुए?
दे सकते हैं कि क्या क्या हो रहा है, कैसा है, लेकिन उसके साथ में ये जरूर है कि हमने अधिकतर जो हमारी जान का था, जाने सभी सुरक्षित है, ये एक बहुत बड़ा संदेश है।
जी। हम्म।
और माल की जो है भरपाई करने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन फिर भी ये सारी चीजें अब स्थिति नियंत्रण में है। और ऐसे में सिर्फ आपके मीडिया के माध्यम से मैं ये संदेश देना चाहता हूं कि जिनके परिजन यहाँ पे बंजार में है या कुल्लू में है या लाहौल में है या लेह से वापस आ रहे हैं, सभी सुरक्षित है और किसी को चिंता करने की जरूरत नहीं है।
केंद्र से कोई पैकेज मांगा गया है, आर्थिक पैकेज?
देखिए, मुख्यमंत्री जी ने निस्संदेह यहाँ पे हजारों करोड़ का नुकसान हुआ है और ये सारे का सारा जो ये मामला जो अभी आंकलन किया जा रहा है, आंकलन की स्थिति तब बनेगी जब पूरे का पूरा इवैक्यूएशन हो जाएगा।
जी।
अभी हमारी प्राथमिकता है टूरिस्टों को इवैक्यूएट करना, कनेक्टिविटी बहाल करना और ये जो कागजी कार्रवाई है इसका जो सही अंदाजा जो है अभी 2-4 दिनों में लगेगा कि कितना हमारा नुकसान है और तभी कुछ मांग शायद।
राहत और बचाव के काम में केंद्र से भी मदद ली गई है क्या, या Himachal प्रदेश अपने तौर पर ही मैनेज कर रहा है?
देखिए, अभी तो जो भी है Himachal प्रदेश अपने साधनों से कर रहा है, जो भी है। मुख्यमंत्री जी स्वयं उन्होंने तिजोरी खोल दी है ये राहत कार्य के लिए, वो स्वयं सारे का सारा अभी व्यय जितना भी हो रहा है Himachal सरकार खुद कर रही है।